court cases, जब आपके ऊपर court cases चल रहे हों, अलग अलग तरीके के court cases, जैसे कि किसी ने आपके ऊपर पैतृक संपत्ति से रिलेटेड, आपके रिश्तेदारों ने आपके ऊपर court case कर दिया है, आप किसी लीगल टर्म्स में फंस गए हो, आप व्यापार में किसी चक्कर के अंदर फंस गए हो, अलग अलग तरीके के court cases, हर तरीके के court cases या लीगल इश्यूज के बारे में मैं आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूं। कंप्लीट डिटेल में बात रहेगी। मैंने आपको कई बार ये बात बताई है कि मैं जब भी वीडियो बना रहा हूं तो उसके अंदर पूरी डिटेल में, ताकि आप लोग सीख सको, ये मेरा बेसिक पर्पस है और आप सभी लोगों की समस्याएं दूर हो सकें, इसलिए ही मैं वीडियोस को बना रहा हूं। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे court cases की, उसके बाद लीगल इश्यूज की, उसके बाद पैतृक संपत्ति के कारण जो होने वाले court cases हैं उनकी, बेसिक दिशाएं कौन सी हैं वो, और क्यों आप अनचाहे कारणों से कई बार फंसते चले जाते हो। हाँ, कई बार आप काम ही ऐसे कर रहे हो जिसमें आपको court cases होते रहेंगे, तो वो एक अलग विषय है। तो आज आपको सारी बातें डिटेल में सीखने को मिलेंगी। उसके बाद रामबाण उपाय जो मैं आपको हर बार देने की कोशिश करता हूं कि क्या एक फाइनल ऐसी रेमेडी आप लोगों के लिए करी जाए जिस रेमेडी को करने के बाद आपको तुरंत रिजल्ट मिलने स्टार्ट हो, अगर आपको ये vastu दोष नहीं मिलते तो भी। नमस्कार, मैं हूं Acharaya Pankit Goyal और इसी श्रृंखला में जहां मैं आपको हर तरीके के विषयों के बारे में बात करता हूं, आज हम court case की बात करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि कमेंट में लिखे हुए बहुत सारे क्वेश्चन से मैं इस बात को समझ पाता हूं कि आप किस विषय में आगे पढ़ना चाहते हो। उन्हीं में से एक विषय court case का निकल कर आया, जिसने भी ये सुझाव दिया उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और आज हम आगे बढ़ेंगे, डिटेल में बढ़ेंगे, पूरी वीडियो को देखना, छोटी छोटी रील्स देखने के लिए, छोटी छोटी वीडियो या तुरंत उपाय देखने के लिए इंस्टाग्राम काफी है। यूट्यूब उन्हीं लोगों के लिए जो सीरियस लर्नर्स हैं, यहां पर कोई जोड़ तोड़ से तुरंत रेमेडी नहीं दी जाती। जो लोग लर्न करके सीखना चाहते हैं, इसको अपना व्यापार बनाना चाहते हैं, इस फील्ड में आना चाहते हैं, स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए, या फिर उन लोगों के लिए जो अपने घर को अच्छे तरीके से सीखने के बाद अंधविश्वास से दूर होते हुए चीजों को सीख पाएंगे, उनके लिए। तो सबसे पहली बात जो मैं आज करने वाला हूं, जो मैंने आपको बताया, court case. Court case होते क्या हैं, क्यों होते हैं, सबसे पहली बात कौन सी दिशा कारण है, होते क्यों है, उसका तो बहुत ही सिंपल सा रीजन है, कोई ना कोई उसका वजह बन जाती है। और vastu में कौन सी दिशा है जो उस वजह को court case में रूप दे देती है। तो सबसे पहली जो दिशा है जिसके बारे में बात करूंगा उसको हम कहते हैं नॉर्थ वेस्ट दिशा। नॉर्थ वेस्ट दिशा मतलब उत्तर पश्चिम। उत्तर पश्चिम दिशा के अंदर vastu दोष होने के कारण ऐसा अक्सर पाया जाता है। आगे बढ़ने से पहले इसमें क्या vastu दोष होता है, मैं आपको कल की ही एक कहानी बताता हूं। एक बहुत ही बड़ी फैक्ट्री के अंदर मैं गया, उस फैक्ट्री के अंदर किसी vastu सलाहकार ने, जब भी मैं किसी vastu सलाहकार की बात बोलता हूं, आप ये कभी मत समझना कि मैं किसी की निंदा कर रहा हूं, मैं सिर्फ ये बात बोल रहा हूं कि ऐसा उन्होंने किया और ऐसा मुझे पता लगा। जब किसी ने अच्छी बात करी होती है तो वो भी बहुत समझ में आता है। जैसे मैं थोड़े टाइम पहले किसी की फैक्ट्री में गया था, उन्होंने मुझे बोला कि हमारा ये दरवाजा जब से खुला हमें बहुत फायदा हुआ। वो दरवाजा वाकई में सही भी खुलवाया गया था। तो अलग अलग तरीके के लोग अलग अलग तरीके का काम करते हैं। यहां पर क्या हुआ, इस तरीके की एक लंबी फैक्ट्री थी, यहाँ वेस्ट पड़ता था तो किसी ने यहाँ नॉर्थ वेस्ट मानकर, वायव्य कोण मानकर, हालाँकि अगर वो नॉर्थ वेस्ट है, अगर वो नॉर्थ वेस्ट नहीं है, दोनों ही केस में गलत है, क्योंकि नॉर्थ वेस्ट और वेस्ट नॉर्थ वेस्ट का गेट कोई खास अच्छा नहीं होता। यहाँ पर एक गेट खुलवा दिया, उनको ओपन करवा दिया, यहाँ उनका ऑफिस बना हुआ था। तो जब मैं उनके साथ घूम रहा था तो मैंने उनको बोला ये गेट आपने कब खोला? कहते ये जी वास्तु सलाहकार ने खुलवाया था ताकि हमारा माल जल्दी निकलने लगे, जल्दी सेल होने लगे। मैंने कहा क्या इसके बाद आपके ऊपर कोई कोर्ट केस हुआ है या आपके ऊपर कर्जे भी बढ़े हैं? उन्होंने छूटते ही बोला कि हाँ यार, अगर इस तरीके से देखा जाए तो जब हमने गेट खुलवाया उसके लगभग एक से डेढ़ महीने के बाद हमारे ऊपर कोर्ट केस भी हुआ और कर्ज डायरेक्ट बैंक से तो नहीं है, लेकिन मुझे अपने ही घर से पैसा लाकर लगाना पड़ता है, कैपिटल और इन्वेस्ट करनी पड़ रही है, फैक्ट्री में काफी अड़चने आई हैं इस गेट के बाद। तो आपको मुख्य रूप से समझ में आया होगा कि नॉर्थ वेस्ट का जो गेट है वो एक बहुत बड़ा कारण बनता है। उसके लिए आपको उपाय क्या करना है, आयरन की स्ट्रिप या लोहे की पत्ती यहाँ पर डाल देनी है। इन पत्तियों को खरीदने के लिए मैं नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, वहाँ से ले सकते हैं, अमेज़न से ले सकते हैं, अपने आसपास कोई भी लोहे की पत्ती आप डाल सकते हैं। इसमें ऐसा कोई विशेष रूप नहीं है, बस एक एम एम मोटी हो, एक इंच खड़ी हो, पत्ती मंगाए और उसको डाल दें, इतना सा आपका काम है। ये काम आप करोगे तो आपको काफी फायदा हो जाएगा, कोर्ट केस नहीं होगा। ये हो गई एक इन जनरल बात। दूसरे तौर पर आपको कोर्ट केस क्या दे सकता है, toilets in north west, green colour, toilet का मतलब शौचालय हो गया, ग्रीन कलर का मतलब हरा रंग हो गया, यहाँ पर नहीं होना चाहिए, जिसके कारण मुख्य रूप से या लाल रंग होने से भी काफी हद तक प्रॉब्लम आ सकती है। लाल उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं होगा जितना ग्रीन होगा। इन तीनों के होने से भी आपको कोर्ट केस बखूबी रूप से देखने को मिल सकते हैं, किसी भी तरीके के कोर्ट केस आपको देखने को मिल सकते हैं, इसमें स्पेसिफिक नहीं है। इसी के साथ साथ में अगर आपके साउथ ईस्ट में, दूसरी दिशा में आपको बताता हूँ, साउथ ईस्ट, इसको इन जनरल आग्नेय कोण बोला जाता है। अब जब भी मैं आग्नेय कोण की, वायु कोण की बात कर रहा हूँ तो ये स्पेसिफिक वाले नहीं है, मतलब एंशिएंट वाले नहीं है, इसको ग्रिड करके अच्छे से देखा जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। ग्रिड करने के बाद जो साउथ ईस्ट निकल कर आएगा, उस साउथ ईस्ट के अंदर क्या नहीं होना चाहिए, टॉयलेट नहीं होनी चाहिए। और क्या नहीं चल सकता यहाँ पर, नीला रंग, ब्लू कलर नहीं हो सकता। टॉयलेट है, नीला रंग है, ये चीज यहाँ पर कतई ही नहीं चलेगी, और काला रंग भी यहाँ पर नहीं चलेगा। अगर ऐसा कुछ यहाँ पर पाया जाता है तो आपके स्वाभाविक रूप से लीगल इश्यूज आने के कारण नॉर्थ वेस्ट और साउथ वेस्ट का मेल क्या कराएगा, लीगल इश्यूज।
लीगल इश्यूज होने के कारण आपको कोर्ट केस देखने पड़ सकते हैं और काफी समस्या आ सकती है। इसका उपाय क्या है? कॉपर की स्ट्रिप यहां पर लगा देनी है और आपका उपाय हो जाएगा। नीला रंग काला रंग यहां से हटा देना, आपका उपाय हो जाएगा। यह हुई लीगल इश्यूज की बात। अब मैं बात करता हूं अपने सगे संबंधियों में पैतृक चीजों के अंदर प्रॉब्लम्स होना, उसके लिए कौन सी दिशा है? साउथ वेस्ट। इसको क्या कहा जाता है? नैऋत्य कौन, कौन कई लोग कह देते हैं, असलियत में इसको कहा जाएगा दक्षिणी या दक्षिण पश्चिम। दक्षिण पश्चिम दिशा जो है, इसके अंदर भी टॉयलेट होने से, इसके अंदर हरा रंग होने से, ग्रीन कलर होने से, लाल रंग होने से, नीला या काला रंग होने से आपको पैतृक प्रॉपर्टी से रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी और उसके रिगार्डिंग आपको कोर्ट केस देखने को मिल सकते हैं, समस्याएं मिल सकती हैं। यह काफी बड़ा मुद्दा बन जाता है जब आपको सिर का दर्द भी बन जाता है। इसका उपाय भी मैं आपको भी बताऊंगा। इसका, इस टॉयलेट का उपाय तो है ब्रास की पत्ती, और रामबाण उपाय भी है। जब आपको ये सिम्टम्स मिले तो भी बहुत बढ़िया, नहीं मिले तो भी मैं आपको फाइनल उपाय बताता हूं कोर्ट केस को कैसे सॉल्व किया जाए। उससे भी पहले अगर इन लॉज के साथ में आपके साथ में कोई ऐसी प्रॉब्लम हुई है, इन लॉज के झगड़े हैं, तो ईस्ट साउथ ईस्ट, दक्षिण पश्-, दक्षिणी पूर्व से पहले या अग्नेय कोण से जस्ट पहले ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में जो दिशा आती है ईस्ट साउथ ईस्ट, इस दिशा के अंदर गड़बड़ होने से, इस दिशा के अंदर बोरिंग होने से, इस दिशा के अंदर लाल, सॉरी लाल नहीं, नीला काला रंग होने से टॉयलेट फिर भी यहां पर चल सकती है, पानी का ज्यादा प्रभाव यहां पर ना हो या इंबैलेंस ना हो, इसके कारण काफी हद तक यह देखने को मिला है कि यहां से भी आपको कोर्ट केस मिल सकते हैं, हो सकते हैं। तो बोरिंग का उपाय क्या, आपको हटानी ही पड़ेगी। यह है मुख्य रूप से कारण। अब हम बात करते हैं फाइनल रेमेडीज की। फाइनल रेमेडीज क्या है कोर्ट केस जीतने की या कोर्ट केस से बाहर निकलने की? नॉर्थ वेस्ट के अंदर तलवार, नॉर्थ वेस्ट में तलवार टांग देने से बहुत ही ज्यादा हेल्प मिलती है। जिसके साथ में कोर्ट केस चल रहा है और जो न्यायाधीश हैं, जज हैं, उन दोनों की फोटो या उन दोनों के नाम अपने घर के नॉर्थ वेस्ट में लिखकर पांच बाय पांच इंच की टेप पर लगा देने हैं। ये दो बातें हो गई। तीसरा, अगर आपका गवर्नमेंट के साथ में कोई इशू चल रहा है तो एक अशोक स्तंभ, अशोका पिलर जिसको हम बोलते हैं, वो भी यहाँ पर आप लगा सकते हैं। दो से तीन आप रेमेडीज करोगे और जो भी आपके कोर्ट केस के पेपर है वो पश्चिम दिशा के अंदर आप रख दोगे तो उससे काफी सहायता आपको मिलेगी और आप कोर्ट केस से बाहर बड़े ही आराम से चले जाओगे। आराम से इस वीडियो के नोट्स बनाना और अब अगला टॉपिक जो भी आप सुनना चाहते हो उस टॉपिक के बारे में कमेंट बॉक्स में लिखें। इसमें जो भी आपको समझना आए उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं जरूर आपके आंसर्स देने की पूरी पूरी और पूरी कोशिश करूंगा। आप सभी का धन्यवाद और आभार।